आज का जो हमारा वीडियो है वो है drill machine पर। यह है बिल्ड स्किल की drill machine और ये लिए मैंने फ्लिपकार्ट से। मैं आपको बताऊंगा क्या है इस मशीन की खासियत और क्यों है ये मशीन बाकी मशीनों से अलग, और हम बात करेंगे कि ये मशीन वैल्यू फॉर मनी है या फिर वेस्ट ऑफ मनी। और हाँ, अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बगल में जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए ताकि इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक आ सके। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो ये है हमारा मेन यूनिट बिल्ड स्किल की मशीन। इसके साथ में आता है एक हैंडल और ये है मेजर बार। इसकी बहुत ज़रूरत पड़ती है, अगर आपके पास नहीं है तो आप बाहर से खरीद भी सकते हैं। और कंपनी ने एक अच्छा काम किया है कि उसने कार्बन साथ में ही दे दिए हैं। और ये है इसका मैनुअल। तो मैं आपको इस मशीन के फंक्शंस बताते जाऊंगा और साथ में आपको ये बताऊंगा कि जब भी आप लोग ऑनलाइन जाते हैं तो आप लोग देखते होंगे कि लिखा रहता है थर्टीन आर ई या फिर फाइव हंड्रेड, कहीं पे फोर फिफ्टी या फिर लिखा रहता है वेरिएबल, कहीं पे इंपैक्ट। तो इन सब का क्या मतलब है ये भी मैं आपको बताते जाऊंगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं थर्टीन एम एम की कि ये थर्टीन एम एम होता क्या है। देखिए थर्टीन एम एम होता है चक साइज, ये आपको दिख रहा है, इसको बोलते हैं चक। अब थर्टीन एम एम क्या होता है, देखिए मैं आपको समझाता हूं, आपको बहुत क्लियर होगा आराम से। ये जो इसके अंदर का होल है ये थर्टीन एम एम का है, मतलब इसके अंदर थर्टीन एम एम तक की बिट लग सकती है। अच्छा, अब इस चक में आप वुड का ट्वेंटी एम एम तक का बिट लगा सकते हैं। वुड के बाद आप स्टील और कंक्रीट का थर्टीन एम एम तक का बिट लगा सकते हैं। ये मेरे पास इलेवन एम एम का है तो ये मैं इसके अंदर लगा सकता हूं। अगर आपके पास टेन एम एम का चक साइज है तो उसमें फिर आप इलेवन एम एम या फिर थर्टीन एम एम का बिट नहीं लगा सकते हैं। इसलिए मेरा पर्सनल सजेशन है कि जब भी आप drill machine लें थर्टीन एम एम की ही लें, ताकि आपके पास कोई बड़ी बिट हो तो आप उसको आराम से लगा सकें। इस मशीन का जो आर पी एम है वो अट्ठाईस सौ है, जो कि अपने आप में बहुत अच्छा है, वो भी variable speed के साथ। अच्छा, अब variable speed क्या होती है? variable speed मतलब इस मशीन का आर पी एम आप अपने हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं। अब ये आर पी एम क्या होता है? आर पी एम मतलब रोटेशन पर मिनट, मतलब इसकी जो मोटर है वो एक मिनट में अट्ठाईस सौ बार घूमेगी। अब बाकी जो मशीन रहती है जिसमें वेरिएबल ऑप्शन नहीं होता है, उस मशीन का आप ट्रिगर दबाएंगे तो वो मशीन एक ही स्पीड में चलेगी, ना कम ना ज्यादा, जो इसकी प्री डिफाइंड स्पीड है उसमें ही चलेगी। बट ये मशीन variable speed के साथ में आती है, आप इसका स्पीड कम भी कर सकते हैं और ज्यादा भी कर सकते हैं। अब अगली बात करते हैं आरई की। ये आरई क्या होता है? आरई मतलब होता है रिवर्सिबल ऑप्शन। मतलब क्या है, ये मशीन क्लॉकवाइज भी घूमेगी, एंटी क्लॉकवाइज भी घूमेगी, ये मशीन आगे भी घूमेगी और पीछे भी घूमेगी। बाकी मशीन्स क्या होती है, सिर्फ क्लॉकवाइज घूमती है, आपने ट्रिगर दबाया वो सिर्फ क्लॉकवाइज ही घूमेगी। ये मशीन को आप क्लॉकवाइज भी घुमा सकते हैं और एंटी क्लॉकवाइज भी घुमा सकते हैं। इस मशीन की अगली खास बात जो मुझे बहुत पसंद है वो ये कि आप इस मशीन से स्क्रू लगा भी सकते हैं और स्क्रू खोल भी सकते हैं। क्यों? क्योंकि इस मशीन में दोनों ऑप्शन है। एक तो variable speed का, आप स्पीड कम ज्यादा कर सकते हैं, दूसरा रिवर्सिबल ऑप्शन, ये मशीन क्लॉकवाइज भी घूमती है और एंटी क्लॉकवाइज भी घूमती है। तो उससे फायदा क्या होता है, इससे आप स्क्रू खोल भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं। बट बाकी मशीन में ये ऑप्शन नहीं होते हैं, तो आप उससे स्क्रू नहीं खोल सकते हैं, आप सिर्फ उस मशीन से ड्रिल कर सकते हैं। अब कैसे स्क्रू खोल सकते हैं यह मैं आपको अभी बताता हूं।
अब मैं जरा थोड़ा आपको पास से बताता हूँ variable speed क्या होती है। देखिए ये मैंने ट्रिगर दबाया और अब ये धीमे घूम रही है। अभी इसकी स्पीड मैं अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकता हूँ। देखा आपने, ये तेज स्पीड थी और ये धीमी स्पीड है। ये होता है variable speed. इसका आर पी एम है अट्ठाईस सौ और इसकी स्पीड आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब रिवर्सिबल ऑप्शन क्या होता है? रिवर्सिबल ऑप्शन मतलब मेरी मशीन अभी घूम रही है क्लॉकवाइज, ये देखिए। अब ये जो बटन है इसको आप यहां से प्रेस कर देंगे उस तरफ, अभी घूमेगी एंटी क्लॉकवाइज, ये देखिए। इसका मतलब इसको आप क्लॉकवाइज भी घुमा सकते हैं और एंटी क्लॉकवाइज भी घुमा सकते हैं। तो चलिए अब इससे मैं आपको एक स्क्रू खोल के दिखाता हूं। सपोज मुझे ये वाला स्क्रू खोलना है, तो ये मैंने यहाँ पे ये बिट लगाई और इसको मैं धीरे धीरे घुमाऊंगा ताकि मेरा स्क्रू खुल जाए। ये देख रहे हैं आप, ये मेरा स्क्रू खुल चुका है। अब हम इसको वापस लगाएंगे। ये मैंने इस बिट में इसको लगाया, स्क्रू वाली बिट में, और यहाँ पे इसको रखा और मैंने इसका ऑप्शन यहाँ से चेंज कर दिया। ये जो बटन था पहले मैंने यहाँ पुश किया था जब मुझे स्क्रू खोलना था, अभी मुझे लगाना है तो ये इस तरफ से मैं इसको यहाँ पुश कर दूंगा। अब देखिए, अब मैं इसको धीरे धीरे घुमाऊंगा। मेरा स्क्रू अच्छे से लग चुका है। ये होता है variable speed का बेनिफिट। अब हम बात करते हैं इंपैक्ट। ये इंपैक्ट का मतलब क्या होता है? इंपैक्ट का मतलब होता है हैमर ऑप्शन। जिस drill machine में हैमर ऑप्शन होता है या इंपैक्ट ऑप्शन होता है, उस drill machine से आप कंक्रीट या फिर स्टोन में ड्रिल कर सकते हैं। अगर ये ऑप्शन नहीं होगा तो फिर आप सिर्फ वुड में छेद कर सकते हैं और बहुत हुआ तो ग्लास में ड्रिल कर सकते हैं। इसके अलावा उन मशीन से आप कुछ भी काम नहीं कर सकते हैं। मैं फिर बोल रहा हूं, आप वो मशीन लीजिए जिसमें इंपैक्ट ऑप्शन हो। इंपैक्ट को ही हम हैमर ऑप्शन बोलते हैं। देखिए मैं जरा थोड़ा आपको पास से दिखाता हूं। ये बनी है बिट, ये दिख रही है आपको, ये बिट है और ये हैमर है। अगर आपको कंक्रीट में ड्रिल करना है तो आपको इसको यहाँ पे पुश करना पड़ेगा। अब आप कंक्रीट या फिर स्टोन में ड्रिल कर सकते हैं, और अगर आपको वुड में ड्रिल करना है तो फिर आपको इसको यहाँ पे करना पड़ेगा। मैं इस मशीन से आपको वुड में ड्रिल करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वुड के अंदर तो हर drill machine ड्रिल कर लेती है। मैं इस drill machine से आपको स्टोन के अंदर ड्रिल करके दिखाऊंगा क्योंकि स्टोन के अंदर वही drill machine ड्रिल कर सकती है जिसमें हैमर ऑप्शन होता है। यहां पर मैं आपको एक बात बता देता हूं कि जब भी आपको कंक्रीट या फिर मार्बल के अंदर ड्रिल करना है तो आप ये हैंडल यहाँ से लगा लें। ये हैंडल मुझे बिल्ड स्किल के साथ में आया है। इसको कैसे लगाते हैं, अगर आप इसको डायरेक्टली लगाएंगे तो ये नहीं आएगा। पहले आप इसको पूरा खोल लीजिए यहाँ से। देखिए जैसे मैंने इसको खोला है, नट बाहर निकाल लीजिए। अब ये देखिए ये फ्लेक्सिबल है, तो अब आप इसको अंदर डालिए। ये देखिए अब ये यहाँ पे ऐसे आ जाएगा। अब आप स्क्रू से इसको टाइट करिए। ये हैंडल अच्छा लगा लिया है और ये मेरा हैंडल टाइट हो गया है। अब जब मैं ड्रिल करूंगा मार्बल या फिर कंक्रीट में, ये मेरी पकड़ यहाँ रहेगी और ये यहाँ पे एकदम बिल्कुल पिस्टल ग्रिप के साथ में ड्रिल होगा और मेरा ड्रिल एकदम सटीक होगा।
अब मैं ड्रिल कर रहा हूँ ग्रेनाइट के अंदर। जब भी आपको ग्रेनाइट या फिर मार्बल में ड्रिल करना हो उसके पहले आप पॉइंट सिजल या फिर नेल से मार्क बना लें। मार्क बनाने से क्या होगा कि आपकी बिट स्लिप नहीं करेगी और एक्यूरेट ड्रिल होगा। मैंने मार्क बना लिया है। अब मैं drill machine के ऑप्शन को चेंज करके हैमर पे लेके आ जाता हूं। और हाँ, अब मैं वीडियो की स्पीड थोड़ी ज़रा बढ़ा दूंगा। ड्रिल ग्रेनाइट में हो चुका है और मुझे पूरा ड्रिल करने में लगे हैं अट्ठावन सेकंड्स। गाइस, मैंने दूसरी मशीनों से भी बहुत ड्रिल किए हैं मार्बल में, ग्रेनाइट में, मगर मुझे उसमें लगते थे डेढ़ से दो मिनट और मुझे इस मशीन से ग्रेनाइट में ड्रिल करने में लगा है एक मिनट से भी कम।
अब इस मशीन की कुछ और खास बातें। ये मशीन आती है सिक्स मंथ की वारंटी के साथ और इस मशीन का वॉट है पाँच सौ। गाइस, मैंने अपने पहले कई वीडियो में बोला है कि आप वो मशीन लीजिए जिस मशीन का वॉट चार सौ पचास से ज़्यादा है, क्योंकि मशीन का वॉट ही उसकी पावर होती है और पाँच सौ वॉट अपने आप में बहुत अच्छा है। इसके बाद इसमें आती है कॉपर वाइंडिंग, इसलिए ये मशीन है हैवी ड्यूटी और इस मशीन का वेट अच्छा खासा है जो कि है वन पॉइंट फाइव के जी। वो ड्रिल मशीन अच्छी रहती है जिनका वेट ज़्यादा होता है और इस मशीन का वेट अच्छा खासा ज़्यादा है। अब बात करते हैं कि आप ड्रिल मशीन से क्या क्या काम कर सकते हैं। आप ड्रिल मशीन से ड्रिल तो कर ही सकते हैं, इसके अलावा आप इससे स्क्रू खोल भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं और हाँ, आप इससे कार या फिर बाइक की पॉलिश भी कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं बताऊंगा कि ये मशीन वैल्यू फॉर मनी है या फिर वेस्ट ऑफ मनी है, तो गाइस ये मशीन बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी है क्योंकि इस मशीन में वो सारी खास बातें हैं जो एक ड्रिल मशीन में होना चाहिए। और हाँ, इसका प्राइस पॉइंट ये मुझे फ्लिपकार्ट से बहुत ही तगड़े ऑफर में मिली है और ये मैंने खरीदी है तेरह सौ अस्सी रुपये में। और अगर आप इसकी किट लेंगे, किट मतलब ये ड्रिल मशीन किट के साथ भी आती है जो एक प्लास्टिक का अच्छा खासा ब्रीफकेस होता है, उसमें एक सौ तीस पीसेस टूल के रहते हैं। अगर आप वो लेंगे तो वो कुछ आपको अट्ठारह सौ से दो हज़ार के बीच में आएगी। और अब लास्ट, ये मेरा पर्सनल सजेशन है कि आप कॉर्डेड drill machine लीजिए। कॉर्डेड मतलब जिसमें वायर होता है। ये मशीन बहुत ज़्यादा अच्छी होती है कॉर्डलेस drill machine से। कॉर्डलेस drill machine में क्या होता है, आपको वो मशीन बार बार चार्ज करना पड़ती है और कभी अगर डिस्चार्ज हो जाए तो आपका काम वहीं पे रुक जाता है। इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि आप कॉर्डेड drill machine ही लीजिए। और हाँ गाइस, अगर आपको मशीन या फिर टूल्स रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे मेल या फिर कमेंट कर सकते हैं। तो अभी तक के लिए इतना ही। Stay safe and keep watching.